नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। Bihar में नई सरकार का गठन हुआ है तो उसके साथ कई चीजें नई हो रही है। शिक्षा विभाग की बात करें तो अब शिक्षा के क्षेत्र में बेहतरी के लिए लगातार जो विभाग है उसकी तरफ से कड़े निर्देश भी दिए जा रहे हैं, कई नई प्लानिंग भी की जा रही है, स्ट्रेटजी बनाई जा रही है ताकि शिक्षा विभाग अपने कामों को सफलतापूर्वक कर पाए और Bihar की शिक्षा व्यवस्था खुशहाल हो पाए, Bihar की शिक्षा व्यवस्था पहले से और भी बेहतर हो पाए। और ये वो Bihar है जहां पर सबसे ज्यादा आईपीएस और आईएएस मिलते हैं। ऐसे में कोशिश ये है कि हर सेक्टर में Bihar में विकास हो पाए। लेकिन इन सब के बीच बड़ी खबर ये भी सामने आ रही है कि शिक्षा विभाग अब इस बात की प्लानिंग कर रहा है कि Bihar में निजी विश्वविद्यालय को ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा मिले और इसके साथ दो टर्म में College को चलाया जाए, यानी कि दो शिफ्ट में College चलेंगे। अब आपको बताते हैं कि पूरी खबर क्या है। Bihar में 2035 तक प्रदेश का जीईआर यानी कि ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो 50% तक करना है। इसके लिए शिक्षा विभाग के विशेष सचिव ने प्रधान सचिव संजय कुमार के समक्ष शॉर्ट एवं लॉन्ग टर्म प्लान पेश किया है। ये समूचा प्लान नई शिक्षा नीति के मद्देनजर बनाया जा रहा है। शिक्षा विभाग के विशेष सचिव सतीश चंद्र झा ने प्रेजेंटेशन में बताया कि वर्तमान में प्रदेश का जीईआर 13 है, जो कि राष्ट्रीय औसत के आधा है। जीईआर में 18 से 23 वर्ष के आयु के विद्यार्थी की संख्या गिनी जाती है। 2035 तक 50% करने के लिए उन्होंने कई सुझाव भी बताए। विशेष सचिव झा ने नई शिक्षा नीति के मद्देनजर विशेष रूप से राज्य उच्चतर शिक्षा परिषद का रोड मैप प्रस्तुत करते हुए बताया कि इसके लिए काफी संख्या में इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत होगी। प्राइवेट विश्वविद्यालय को बढ़ावा देने, College को दो शिफ्ट में चलाने इत्यादि के लिए सुझाव प्रस्तुत किए गए। उन्होंने बताया कि प्रदेश में अभी दो सौ बासठ संबंध, 250 प्राइवेट College, 7 निजी और 13 परंपरागत विश्वविद्यालय हैं। इसके अलावा कई तकनीकी उच्च शिक्षण परिषद में हैं। वर्तमान में प्रदेश के कॉलेजों में 16 लाख से अधिक स्टूडेंट हैं। प्रेजेंटेशन के बाद अभी किसी मुद्दे पर निर्णय नहीं लिया गया है। इस दौरान उच्चतर शिक्षा परिषद के अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद रहे। प्रधान सचिव बुधवार को भी इस बार रोड मैप देखेंगे।
इस मीटिंग में उच्च शिक्षा विभाग की निदेशक डॉक्टर रेखा कुमारी और उच्च शिक्षा विभाग के वरिष्ठ अफसर मौजूद रहे। तो शिक्षा में बेहतरी को लेकर शिक्षा विभाग प्लानिंग कर रहा है, लेकिन इन सब के बीच बड़ी खबर ये है कि अब ये भी हो सकता है कि बिहार में जो कॉलेज हैं वो दो शिफ्ट में चलाए जाए। इसको लेकर पूरी प्लानिंग की जा रही है। हालांकि अब तक निर्णय नहीं लिया गया है, लेकिन बैठक पे बैठक की जा रही है ताकि इस पर ठोस प्लानिंग की जा सके। इसके साथ निजी विश्वविद्यालय को प्रमोट भी किया जा रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।